ये जो अपडेट आपको दिखाई दे रहा है 13.0.11, जिसका साइज ओनली ऑन 347 MB देखने को मिल रहा है, ये फाइनली सभी के लिए रोल आउट होना शुरू हो चुका है नोट 11 के इंडियन यूजर्स के लिए। और इसका जब फर्स्ट अपडेट आया था बीटा टेस्टर और इंटरनल टेस्टर का, जो कि हमें देखने को मिला था 22 को, और आज है हमारा 28, और भाई काफ़ी लंबे टाइम के बाद ये अपडेट सभी के लिए रोल आउट किया गया है। और इतने दिनों से मैं इसे यूज कर रहा था, तो आज ये फाइनल रिव्यू होने वाला है इस अपडेट का कि क्या कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलता है इतने लॉन्ग यूजेज के बाद, performance, features, Battery और फाइनल कंक्लूजन कि इसे इंस्टॉल करना चाहिए, अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो को चेकआउट करते हैं, और वीडियो पसंद आता है तो यार लाइक करिएगा, और channel पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब, और channel के सपोर्ट एंड ग्रो के लिए भाई शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप है जो भाई कस्टम रोम वगैरह यूज करना पसंद करते हो अपने डिवाइस के लिए, तो मेरा एक डेडिकेटेड channel है कस्टम रोम का, उसे सब्सक्राइब कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि अब यहाँ पे चेंज लोग जो शो होने लग गया है, जिसमें हर बार की तरह बस वही दो लाइन लिखा हुआ मिलता है, इससे ज़्यादा तो ये लोग कुछ लिखते नहीं है। लेकिन हाँ, ये जो 300 के आसपास का जो साइज है ना, इसमें दो तीन चीज़ें आपको नई देखने को मिलती है। इसके अलावा बाकी चीज़ों पर हम डायरेक्ट फोकस करने वाले हैं। तो पहला चेंज आपको यहाँ पे देखने को मिलता है सिक्योरिटी पैच का, जो कि 6 मंथ का है। इसके इसके पहले थोड़ा सा और ज़्यादा ओल्ड था, तो अब यहाँ पे थोड़ा नया ओल्ड है <laughs> लेकिन ओल्ड है, ठीक है। तो ये अपडेट आपको दिखाई देता है। अनदर यहाँ पे आपको स्टोरेज के अंदर अब दो सिस्टम नज़र आ जाते हैं, जो कि ये जो फीचर्स है ना मैक्सिमम Android 12 वाले यूजर्स को देखने को मिल रहा है, बट इसका Android 11 का ही अपडेट है, 12 आया नहीं है, जबकि ग्लोबल में 12 के दो अपडेट आ चुके हैं। और भाई जल्दी हमें इंडिया में भी देखने को मिलेगा, तो वेट कर लेना और सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पे आपको दूसरा सिस्टम देखने को मिलता है जो कि क्लिकेबल होता है, जिसमें आपको अदर का ऑप्शन दिखाई देता है और सिस्टम लॉक्स का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे मेमोरी एक्सटेंशन जितना भी रहेगा उसे आप यहाँ से ऑन या ऑफ कर पाओगे। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है सिस्टम के अंदर, जो कि पहले यहाँ पे डायरेक्ट अदर दिखाई देता था, बट अब यहाँ पे डबल सिस्टम हो गया है। तो एक क्लिकेबल है और एक नॉन क्लिकेबल है, ये चेंज देखने को मिलेगा। उसके बाद जब भी आप अपडेट करोगे अपना सिस्टम का सिक्योरिटी ऐप चेक कर लेना कि ये अपडेट ले रहा है या नहीं। अगर लेता है तो अपडेट कर लेना, अदरवाइज आपका ऑटो अपडेट हो गया होगा तो आपको लेटेस्ट यहाँ पे 1 जून का सिक्योरिटी पैच नज़र आएगा। साथ ही साथ यहाँ पे कई बार आपको सिस्टम के ऐप्स के अपडेट नजर आए होंगे, जो कि फ़ोन के अपडेट होने से पहले ही आपको मिल गए होंगे या फ़ोन के अपडेट होने के बाद, क्योंकि आजकल मैक्सिमम जो डिवाइस के अंदर फीचर्स है ना उसे ऐप के रूप में कन्वर्ट किया जा रहा है, और वो कई बार OTA update आने से पहले ही आपको मिल जाता है। और जब हम वीडियो प्रोवाइड करते हैं तो आप कहते हो कि भाई ये तो हमें पहले ही मिल चुका था, तो ये नया क्या है? तो भाई वो फीचर्स प्रोवाइड किया जाता है नए अपडेट के साथ, लेकिन वो एपी के रूप में है, तो बहुत सारे लोगों को अपडेट आने से पहले ही यहाँ पे जो नज़र आ जाता है। जैसे कि अभी एक अपडेट रोल आउट हो चुका है, जो कि मे भी आप सभी को मिल गया होगा काफ़ी टाइम पहले ही, या फिर इस अपडेट के बाद आपको देखने को मिलेगा। वो है हमारा नया थीम स्टोर, जिसमें आपको देखने को मिलेगा ये एक नया एड टाइप का आपको दिखाई देता है। और यहाँ पे जितने भी थीम के प्रीव्यू है ना, ये सारे यहाँ पे आपको अनलॉक देखने को मिलते हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा जल्दी अनलॉक हो जाते हैं। पहले इनके थंबनेल है जो ओपन नहीं होते थे। साथ साथ यहाँ पे फॉन्ट्स का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। और अब यहाँ पे फॉन्ट्स में इंप्रूवमेंट ये आ गया है कि आप जब भी कोई भी थर्ड पार्टी फॉन्ट्स को डाउनलोड करके अप्लाई करते हो तो आपको अपने फ़ोन को रिबूट नहीं करना पड़ेगा, जबकि पहले हमें रिबूट करना पड़ता था। तो ये चीज़ इंप्रूव हो गया और काफ़ी अच्छा है। लेकिन हाँ, जब आप बैक टू डिफ़ॉल्ट फॉन्ट पे आओगे तब आपको एक बार रिबूट जरूर है जो करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो फॉन्ट्स बिल्कुल ही चेंज हो चुका है और नए लुक में आपको यहाँ पे फॉन्ट्स अब नज़र आ रहा होगा। और इसके अलावा आपको यूआई के अंदर भी जो एक बदलाव देखने को मिलेगा, जो कि प्रोफाइल है, इसका लुक अब यहाँ पे चेंज हो चुका है, जो कि पहले थोड़ा डिफरेंट था, अब डिफरेंट हो चुका है। तो ये एक सिस्टम ऐप के अपडेट का फीचर्स है जो कि आपको नॉर्मली अपडेटर में मिल गया होगा या फिर आपके फ़ोन के अपडेट होने के बाद ये आपको मिला होगा। तो ये चीज़ आप कंफर्म करना कि पहले मिल चुका है या इसके बाद। और जब इसका अपडेट आना शुरू हुआ था तो मैंने आपको एक चीज़ और बताया था कि हमें गेम टर्बो 5.0 देखने को मिला है, जिसमें काफ़ी अच्छा नया यूआई देखने को मिला था, लेकिन कुछ फीचर्स हमारे मिसिंग थे। तो ये जो नया अपडेट आया है ना, इसमें गेम टर्बो को और ज़्यादा अपडेट कर दिया गया है, जो कि हमारा 5.2 है। और जो मिसिंग फीचर्स है ना, वो यहाँ पे अब ऐड हो चुके हैं। जैसे कि अगर मैं इसे जो अभी सीपीयू टोटल के ऊपर रन कर रखा हूँ और इसे अगर मैं ओपन करूँ और गेम टर्बो को स्लाइड करता हूँ तो आप देखोगे कि ये नया लुक है जो कि पहले आ चुका था, बट यहाँ पे जो स्लाइडर आपको पहले देखने को नहीं मिल रहा था क्योंकि यहाँ पे कई सारे फीचर्स मिसिंग थे। बट अब आपको यहाँ पे D N D, screenshot recorder, setting, turn off, cast और वाईफाई देखने को मिल रहा है। बट एक सेचुरेशन का ऑप्शन जो कि बाकी डिवाइसेज में आया था ना, वो यहाँ पे मिसिंग है। मे बी प्रोसेसर उतना कैपेबल नहीं है, उसकी वजह से नहीं मिला हो, या फिर बाय मिस्टेक नहीं मिला हो। अगर पॉसिबल हुआ तो बाय OTA फिर से हमारे गेम टर्बो के अपडेट के बाद वो फीचर्स आ जाएगा, बट ऑफिशियली डिसेबल रखा गया है ना, तो सेचुरेशन का तो सेचुरेशन का जो बटन है वो आपको शायद ही यहाँ पे देखने को मिले। और ये जो बूस्टर है रियल में काफ़ी काम करता है और आपके फ़ोन के अंदर performance को बूस्ट करता है, जिसके अंदर भी आप इस गेम टर्बो को ऐड कर लेते हो। तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन यहाँ पे ऐड किया गया है। बाकी यहाँ पे आपको प्लस का साइन तो देखने को मिलता ही है, जहाँ पे आप और भी चीज़ें ऐड कर पाओगे। और कुछ लोग ये भी कमेंट कर रहे थे कि भाई हमारा है जो गेम टर्बो के अंदर हमारा जो बीजीएमआई वगैरह ऐड ही नहीं होता है, डिडक्ट ही नहीं होता, तो आपका ऐड नहीं होता है बीजीएमआई, आपको मैनुअली ऐड करना पड़ता है। तो ये हमारे गेम टर्बो का लुक, जहाँ पे आपको प्लस का साइन देखने को मिलेगा। इस पर टैप करते ही आपका गेम टर्बो के अंदर जितने भी एप्लीकेशन है वो सब दिखाई देंगे फ़ोन में। अब मैनुअली आप उसे इस तरीके से ऑन करके ऐड कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है। आप चाहो तो यहाँ से इसे ऑफ करके रिमूव भी कर पाओगे। तो इस तरीके से आप अपने एप्लीकेशन या गेम को ऐड कर सकते हो जो कि आपके गेम टर्बो के अंदर है जो ऐड नहीं हुए होंगे। तो इस तरीके से यह जो हमारा काम करता है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा जो हमारा नया कंट्रोल सेंटर है ना, वो तो अभी तक नहीं आया है। जब तक Android 12 नहीं आता जब तक ये नहीं आएगा। और ब्लर का फीचर्स तो पहले ही रिमूव कर दिया गया था। MIUI का आपको डायलर देखने को नहीं मिला है, ना ही आपको आगे चल के मिलने वाला है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे भूल जाओ कि आगे कभी भी आएगा। और ना ही यहाँ पे कोई अनलॉकिंग या लॉकिंग का आपको एनिमेशन देखने को मिलता है। सब कुछ यहाँ पे सिंपल ही है जो रखा गया है। लेकिन आप यहाँ पे नोटिस कर रहे होगे कि कभी कभी यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है, जैसे कि मैं यहाँ पे अनलॉक करता हूँ तो अनलॉकिंग यहाँ पे एनिमेशन आपको दिखाई दे रहा है। इसे मैंने मैनुअली एक्टिवेट कर रखा है। और अगर आपको चाहिए कि इसके ऊपर मैं वीडियो लेके आऊँ अनलॉकिंग एनिमेशन का, तो भाई आप बताना कमेंट करके, मैं ट्राई करूंगा इसके ऊपर है जो वीडियो लेके आने की, ठीक है। लेकिन आप उसके लिए कमेंट जरूर करना। बट यहाँ पे ऐप्स ओपनिंग और क्लोजिंग का एनिमेशन आपको देखने को नहीं मिलता। अब डायरेक्ट बात करते हैं इसके performance की कि क्या कुछ निकल के आता है और Battery का, क्योंकि इसके अलावा ज़्यादा कुछ नया नहीं आया था। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँगा स्टैंड बाय Battery ड्रॉप। तो यहाँ पे आप देखो ये सिम कार्ड डाला हुआ है और Battery यहाँ पे है जो 53%। मॉर्निंग में जब चेक करते हो तो आ जाता है 52, यानी कितना, तो 2% का Battery ड्रॉप हुआ है। और Battery से रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो दे रखा है, आप चेक कर लेना, आई बटन में मिल जाएगा। और अनदर ये एक और है Battery टेस्ट, जैसा कि मैंने कहा कि करीब 8 डेज हो चुके हैं इस अपडेट को दोबारा रोल आउट होते हुए, तो उतने दिन से मैं यूज कर रहा था, तो हर डे मैंने Battery टेस्ट किया है। तो यहाँ पे स्टैंड बाई है जो हमारा 100 पे लेफ्ट किया था, और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो 100 का 100 ही देखने को मिलता है, यानी कुछ देर पहले मैंने आपको 2% दिखाया था और यहाँ पे हमारा 0% है। इसके बाद फिर से आप नोटिस करो कि यहाँ पे 83 और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो आ जाता है हमारा 81, यानी फिर से 2% का Battery ड्रॉप। अनदर यहाँ पे आप देखो ये है हमारा 7%, जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है 5%, तो फिर से 2% का Battery ड्रॉप। अनदर यहाँ पे आप नोटिस करो कि ये है हमारा 74% और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है 72, यानी फिर से 2%, यानी आपको 2% 0% का यही है जो Battery ड्रॉप देखने को मिलेगा, इससे ज़्यादा नहीं मिलने वाला और ये काफ़ी अच्छा है। इसके बाद अगर हम स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें ना, ओवरऑल नॉर्मल और हैवी यूजेज के, तो यहाँ पे करीब करीब 6 आवर्स का मुझे स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिला है और काफ़ी ज़्यादा आप लाइट यूज करोगे ना तो आपको 10 आवर्स प्लस भी स्क्रीन ऑन टाइमिंग देखने को मिलेगा। लेकिन काफ़ी हैवी वगैरह यूज करते हो ना, काफ़ी हैवी और कंटिन्यू, तो आपको यहाँ पे जो स्क्रीन ऑन टाइमिंग मिलेगा ना वो मैक्सिमम है जो आपको 5 आवर्स के आसपास कहीं है जो देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि Battery सही है, लेकिन इसके पहले वाला जो अपडेट था उसके मुकाबले यहाँ पे मुझे Battery थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा है बैकअप और स्क्रीन ऑन टाइमिंग के मामले में। तो आप अपडेट करने से पहले देख लेना कि आपको बैकअप कितना मिल रहा है और अपडेट करके कितना मिलता है, वो चीज़ आप कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि मुझे यहाँ पे थोड़ी बहुत कमी फील हुई है Battery के मामले में। वहीं पे अगर performance के रिजल्ट की बात करें तो ये है हमारा गीकबेंच का रिजल्ट, जो कि जब फर्स्ट टाइम अपडेट आया था उस समय का, लेकिन मैंने आपको हर बार कहा है कि जब भी हम फ़ोन को लॉन्ग यूज करते हैं तो ओएस ऑप्टिमाइज होता है, स्टेबल होता है, आपके डेली यूजेज को समझता है और performance भी इंप्रूव होता है। तो ये देख सकते हो काफ़ी वीक है, लेकिन कंप्लीट यूज के बाद जब मैं आज दोबारा चेक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे कि काफ़ी इंप्रूव हो गया और काफ़ी बेटर हुआ है, तो ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। सेम उसी तरीके से हमारा अनटू जो कि आपको 21 के आसपास का देखने को मिलता है, जो कि ठीक ही है, लेकिन लॉन्ग यूजेज के बाद यहाँ पे आप नोटिस करोगे कि ये फिर से इंप्रूव हो जाता है, यानी बेटर रिजल्ट देता है। अनदर ये है हमारा सीपीयू थ्रोटल, और सीपीयू थ्रोटल मुझे शुरू से ही काफ़ी अच्छा देखने को मिला है, जो कि आप देखोगे 50 मिनट के रन टाइम पे है जो नो सीपीयू थ्रोटलिंग देखने को मिल रहा है, मैक्स एवरेज और मिनिमम भी आप यहाँ पे देख पाओगे। और ये सिर्फ एक बार नहीं, मैंने कई बार जो टेस्टिंग किया है और हर बार मुझे रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन देखने को मिला है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि 60 मिनट तक मैंने जो रन किया यानी एक घंटा, और यहाँ पे मैक्स एवरेज और मिनिमम काफ़ी कमाल का देखने को मिला है। अनदर आप फिर से देख सकते हो यहाँ पे फिर से जो 1 आवर्स का है और फिर से यहाँ पे आपको 1 आवर्स का देखने को मिल रहा है, यानी सिर्फ वन टाइम नहीं, मैंने कई बार जो रिपीट किया है और हर बार काफ़ी परफेक्ट और स्टेबल रिजल्ट निकल के आता है performance के मामले में। यानी हम यहाँ पे फाइनल कंक्लूजन की बात करें तो भाई ये रोम मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, कोई भी शिकायत मुझे नहीं है इस रोम से रिलेटेड कि भाई इसमें कमी है मत अपडेट करो, ऐसा कुछ नहीं है।
आप आंख बंद करके अपडेट कर सकते हो, एक दो नए फीचर्स भी आपको देखने को मिलेंगे और performance में कोई कमी नहीं आई है। लेकिन हाँ, हल्का सा Battery में आपको ड्रॉप शायद फील होने वाला है। और यहाँ पे अगर आप कहने वाले हो कि भाई स्कोर इतना हाई कैसे आ रहा है, तो यहाँ पे मैंने जो थर्ड्स को नंबर ऑफ जो थर्ड्स है इसे मैंने 100 सेट कर रखा है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट हमारा जो 20 रहता है। और आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि भाई इसे 100 पे सेट करो ताकि हमें मैक्स performance का रिजल्ट देखने को मिल सके। तो आप भी चेक करोगे तो 100 कर लेना, उसके बाद आप चेक कर लेना। तो बस ये एक छोटा सा अपडेट था इस अपडेट से रिलेटेड। और आप कमेंट करके बताओ कि क्या अभी भी आपको अपडेट मिला या नहीं। अगर नहीं मिला है तो थोड़ा सा वेट करो, ये जल्दी आपको मिल जाएगा, क्योंकि भाई कल से ही ये रोल आउट होना शुरू हो चुका है। तो धीरे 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 करके सभी को ये मिल जाएगा। तो वेट करें और Android 12 का अपडेट जल्दी आएगा MIUI 13 के साथ, तो उसके लिए सब्सक्राइब कर लेना ताकि मैं वीडियो दूँ तो आपको नोटिफिकेशन टाइम पे मिल सके। So thanks for watching, bye bye.